हेलो बच्चों, STUON पे आपका स्वागत है। मैं मोहम्मद वसीम रजा, जो मैथ्स का आपका टीचर हूँ, जो एनआईटी से बीटेक कर रखा हूँ। मेरे पढ़ाए हुए कई सारे बच्चे एनआईटी और आईआईटी में सेलेक्ट हो चुके हैं। मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो हर सब्जेक्ट का बैकबोन माना जाता है, तो इसको पढ़ना, समझना, मेहनत करना, इस पे क्या-क्या लॉजिक्स बनते हैं, उस चीज़ को बहुत ज़्यादा सिंपल वे में हम लोग समझाते हैं। अब STUON पे आपकी बारी है समझने की, करने की।
कल हम लोगों ने पिछले क्लास में डिस्कस किया था Binomial Theorem के बारे में, कुछ बेसिक चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस करी थी। आज हम लोग उसी को थोड़ा सा आगे एलोंगेट करेंगे, जो जो terms एंड कंडीशन आपके बनते रहेंगे वो चीज़ हम लोग डिस्कस करते जाएंगे। जैसे हम लोग सबसे पहला चीज़ जो डिस्कस करने वाले हैं, number of terms in the expansion of x1 plus x2 plus x3 plus xt power n is n plus t minus 1 c t minus 1 where t is number of distinct terms। जैसे ये कैसे आता है इसके बारे में बेटा थोड़ा सा हम लोग समझते हैं। जैसे स्टार्टिंग में हम लोगों ने पढ़ा, स्टार्टिंग में हम लोगों ने पढ़ा कि जैसे आपका मान लो दो terms दिया हुआ है, लाइक दिस आपका x plus y power n, तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ terms हम लोग निकाल रहे थे, number of terms equal to आपका n प्लस वन। तो ये ओनली फॉर टू terms था। अगर हमारे पास दो से अधिक terms होंगे तो हम लोग नंबर ऑफ terms किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे। तो suppose let examples x plus y plus z power आपका n मैं लेके चल रहा हूं, ठीक है। तो इसको जैसे बाइनोमियली एक्सपेंड करके देखा जाए तो जैसे बेटा ये आपका फर्स्ट टर्म आपने ले लिया और ये आपका आपने क्या ले लिया, सेकेंड टर्म ले लिया आपने, equal to N C naught first term क्या होगा x power n and y plus z power आपका क्या होगा zero, plus N C one x power n minus one, अब y प्लस z पावर आपका क्या होगा one, plus N C two x power n minus two and y plus z का whole square, plus dash dash N C n x power zero and y plus z power आपका क्या हो गया, इधर आपका n हो गया, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे number of terms find out करना है, ठीक है। इधर बेटा पावर अगर जीरो है तो यहाँ पे terms आपको क्या दिख रहा है कि वन terms होंगे। यहाँ पे अगर आप देखो इसका पावर वन है तो ये दो terms को एक्सप्रेस कर रहा है, ये क्या बताएगा आपका टू terms। तो इधर इसका मतलब ये टू terms हो गया, इसको क्या इंडिकेट कर रहा है ये थ्री terms। लाइक दिस ये जस्ट लाइक कितना होगा n plus one terms. Means अगर देखा जाए इनका सम किया जाए आपको नंबर ऑफ terms का, तो one plus two plus three plus four plus dash dash आपका n प्लस वन terms।
अगर इसको थोड़ा सा बेटा हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं तो ये क्या बनेगा आपका n plus one into n plus one by n plus two by two. तो कभी भी अगर मोर देन टू terms आपका देता है तो बेटा इस तरीके से हम लोग कॉन्सेप्ट बनाते हैं number of terms find out करने के लिए। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये अराइज होता है कि यहाँ पे थ्री terms था तो आप इजीली एक्सपैंड करके सॉल्व कर लिए, बट अगर मोर देन थ्री terms होगा तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, तो उसके लिए एक फॉर्मूला बेटा जनरेट हम लोग कर लेंगे। आ, क्या n plus t minus one c t minus one, यहाँ पे n जो एक्सपोनेंट होगा वो इंडिकेट करेगा, t हमारा क्या होगा नंबर ऑफ डिफरेंट terms को इंडिकेट करेगा। तो फॉर्मुलेट अगर किया जाए यहाँ पे n plus three minus one c three minus one means आपका क्या बना n plus two c two. n plus two c two को बेटा हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे तो ये वैल्यू हमारी इसके इक्वल आ जाएगी। तो जब भी हमें क्वेश्चन अगर ये अराइज होता है कि नंबर ऑफ terms आपको फाइंड आउट करना हुआ है in the form of this, तो ऑलवेज हमें क्या करना होगा, ये फॉर्मूला यूज करना होगा n plus t minus one c t minus one. Okay, I think it is clear. T where n क्या होगा, एक्सपोनेंट होगा, t आपका क्या होगा, नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट terms. एक क्वेश्चन देखते हैं बेटा इस पे, जैसे for example if number of terms in the expansion of x plus y plus z power n are 36, then the value of n is the number of uh, if number of terms in the expansion. Here बेटा आपको क्या दिख रहा है कि जो पावर है n है और यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे t की वैल्यू आपकी बेटा क्या दिख रही है 3 और n इक्वल टू आपका n दिख रहा है। तो हमें क्या निकालना है, नंबर ऑफ terms निकालना है, वो किसके बराबर दे रखा है 36 के बराबर। तो n plus three minus one c three minus one equal to क्या हो गया 36। मतलब फाइनली इसको अगर सिंप्लीफाई किया जाए तो n plus one into n plus two upon में क्या होगा 2 इज इक्वल टू आपका क्या होगा 36, means n plus one into n plus two equal to आपका कितना आ जाएगा 72। तो यहां से अगर 72 को बेटा फैक्टर करते हैं तो ये क्या दिखेगा आपका, क्या होगा 9 इंटू एट। आप क्लियर कट आपको ये दिख रहा है कि अगर मैं n plus two equal to nine लेता हूं तो n plus one equal to eight होगा, मीन्स ऑलवेज n बराबर क्या होना चाहिए 7। तो यहां पे n की वैल्यू हमारी क्या आएगी बेटा 7 के इक्वल आएगी।
I think it is clear. कुछ नहीं, बहुत सिंपल सा सवाल है। आपको number of terms in the expansion of 36 दे रखा है, then the values of n हमें फाइंड आउट करना है। तो n की वैल्यू यहाँ पे क्या आ रही है, 7 आ रही है। ओके, अब बेटा इसी को मैं आगे प्रोसीड करता हूं कि एक जैसे आपका Binomial theorem हम लोग पढ़ते हैं, उसी तरह बेटा एक छोटा सा कॉन्सेप्ट होता है आपका Multinomial theorem का। अगर मोर देन टू terms आपका देता है तो Multinomial theorem आप किस तरीके से आप यूज करते हो, वो चीजें हमें फाइंड आउट करनी है। जैसे आप, अ, जो कॉन्सेप्ट है Multinomial theorem का समझने का, वो क्या है कि अगर मान लो x plus y power n आपका दे रखा है, x plus y power n दे रखा है, इसका जो बेटा जनरल टर्म हम लोग लिखते हैं वो क्या लिखते हैं, इसका जो जनरल टर्म हम लोग लिखते हैं वो क्या लिखते हैं, sigma r equal to 0 to n N C R आपका first term x power n minus r into y power आपका r हो जाएगा। जब इसको हम लोग ओपन करेंगे तो आप देखो जरा सा, factorial n upon factorial r into n minus r factorial, x power n minus r into y power आपका क्या हो गया, r हो गया। अगर यहां पे मैं n minus r equal to अगर आपका लेट करता हूं p और r equal to q, तो यहां से एक फॉर्मेट आपको बनता है कि फैक्टोरियल n अपॉन में factorial p and factorial q, x power p and y power q and n plus, sorry कोई नहीं, p plus q equal to p plus q equal to always equal to क्या होगा, n होगा। तो बेटा यहां से एक, अ, प्रॉपर रूल बनते जाता है कि अगर यहाँ पे दो terms है तो आपने दो वेरिएबल लेट किया, और इनके एक्सपोनेंट का सम ऑलवेज हमारा क्या होगा, n होगा। अगर इसी तरह सिमिलर अगर मैं बा-, लेट, लेट कर लेता हूं कि सपोज करो अगर मेरे पास थ्री terms हो, सपोज करें मेरे पास थ्री terms हो, इसका बेटा Multinomial theorem आपको लिखना है, तो आप यहां से समेशन देंगे फैक्टोरियल n। अब आप देखोगे कितने वेरिएबल्स यहाँ पे है, तो एक्स वाई जेड आपका थ्री वेरिएबल्स है, तो अपॉन में तीन वेरिएबल्स बेटा हम लोग काउंट करेंगे, व्हाटएवर जो बन, जो ले लें, P one factorial, P two factorial and P three factorial.
यहां पे x पावर क्या लेंगे, p1 and y पावर आपका p2 and z पावर आपका क्या हो गया, p3। इधर में आप यहां से एक कंक्लूजन निकालोगे कि p1 और plus p2 plus p3 equal to आपका क्या होना चाहिए, n। तो Multinomial theorem बेटा बाइनोमियल से बहुत ज्यादा सिंपल होता है, बट थोड़ा सा कैलकुलेशन आपका लेंदी होता है। मुझे आपको बस लिखने का एक वे पता होना चाहिए। आप देखो यहाँ पे दो terms है तो दो वेरिएबल हमने लिया, p और q, x power p y power q। इधर हमने क्या लिया, थ्री terms लिया, तो factorial n upon factorial p1 factorial p2 factorial 3। जब भी इनका बात करेंगे तो इनका रिजल्टेंट ऑलवेज क्या होगा, n के बराबर। यहाँ पे एक फॉर्मूला मैं जनरलाइज कर दिया हूं कि Multinomial theorem में इधर आपने बेटा r वेरिएबल लिया तो यहाँ पे कितने कांस्टेंट हमने लिए, r कांस्टेंट होने चाहिए। तो x1 power p1, x2 power p2, xr power p1, p1 p2 जो भी वैल्यू होनी चाहिए ऑलवेज जीरो से n के बीच में होना चाहिए। इनका रिजल्टेंट बेटा ऑलवेज क्या आएगा, n आएगा। तो आई थिंक मेरे ख्याल से बाइनोमियल, Multinomial theorem बेटा बहुत ज्यादा सिंपल है in compare to binomial theorem. But multinomial theorem हमें वहां यूज करना होगा जब आपका मोर देन टू terms आपके क्वेश्चन में आएगा। जैसे कोई कोफिशिएंट आपका बोलता है, जैसे कि हम लोगों ने पीछे सम के बारे में बेटा हम लोगों ने सॉल्व किया है। तो मेरे, अ, अब एक इस पे क्वेश्चन देखते हैं बेटा क्या आपका बनेगा। जैसे बेटा find the coefficient of a power three b power four c in the expansion of, find the coefficient of a cube b power four and c power five in the expansion of BC plus CA plus AB power 6। ठीक है, आप बेटा यहाँ पे हम लोग को जो वेरिएबल लेट करके चलना है, कितने वेरिएबल से, थ्री वेरिएबल से आपको इनका कोफिशिएंट निकालना है। ठीक है, आप एक आर एथ term इसका फाइंड आउट किए क्या होगा, फैक्टोरियल सिक्स अपॉन में आपने तीन वेरिएबल बेटा लेट किया, P one factorial, P two factorial and P three factorial. Here आपका बी सी पावर बेटा क्या होगा, पी वन होगा, एंड सी ए पावर क्या होगा, पी टू होगा, एंड ए बी पावर क्या होगा आपका, पी थ्री होगा। ठीक है, अब थोड़ा सा बेटा कैलकुलेशन हम लोग कर लेते हैं। फैक्टोरियल सिक्स अपॉन में factorial P one, factorial P two and factorial P three. तो इधर देखो बेटा बी इधर है और बी यहाँ है, दोनों का बेस सेम होगा तो पावर आप ऐड करेंगे तो P one plus P three होगा। अब सी की बात करें, ए की बात करें तो ए पावर बेटा आपका क्या होगा, P two plus P three होगा। हर एक term दो दो बार यूज हुआ है। सी पावर अगर बात करें हम लोग तो ये क्या होगा, P one plus P two होगा। ठीक है, अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बेटा हमें क्या चाहिए, ए का एक्सपोनेंट क्या चाहिए, तो P2 प्लस P3 हमारा क्या होना चाहिए, P2 प्लस P3 इक्वल टू हमारा क्या होगा, 3 होगा। B पावर 4 है, मीन्स P1 प्लस P3 इक्वल टू आपका क्या होगा, 4 होगा। एंड C पावर क्या है, 5 है, मीन्स P1 प्लस P2 इक्वल टू आपका क्या होगा, 5 होगा। ओके, अब हमें यहां से क्या करना होगा बेटा, P1 P2 P3 की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी होगी। तो जब भी ऐसा इक्वेशन बने आप तीनों को पहले ऐड कर लिया करो, तीनों को ऐड कर लिए तो यहां से बनेगा ट्वाइस P1, मतलब फाइनली अगर कंक्लूड करो बेटा सम करने के बाद तो P1 प्लस P2 and plus P3 इक्वल टू 4 प्लस 3 7 प्लस 5 12 बाई 2 क्या हो जाएगा, 6। अब जैसे सपोज करो मैं P2 प्लस P3 हमारा क्या हुआ, 3 हुआ, तो P1 कितना आएगा फर्स्ट इक्वेशन से, P1 इक्वल टू बेटा आप क्या ऑब्टेन कर लोगे, 3 ऑब्टेन कर लोगे। P1 प्लस P3 हमारा क्या हुआ, 4 हुआ, तो P2 क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा। P2 इक्वल टू आपका 2 आ जाएगा। यहां से बेटा P1 प्लस P2 हमारा क्या हो गया, 5 हो गया, तो P3 आपका कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने सारी वैल्यू फाइंड आउट कर ली। सारी वैल्यू फाइंड आउट करने के बाद अगर रिजल्टेंट आपका देखा जाए बेटा तो क्या बन रहा है, फैक्टोरियल 6, P1 कितना आया, फैक्टोरियल 3, P2 कितना आया, फैक्टोरियल 2 एंड P3 कितना आया, तो फैक्टोरियल 1। ए पावर बेटा क्या आया है, a power P1 plus 3, a power 3, b power 4 and c power 5। तो these are the binomial, these are the coefficient of the function. तो बहुत ज्यादा सिंपल कैलकुलेशन है हमेशा। तो जितना वेरिएबल्स है, जितने आपके वेरिएबल्स यहाँ पे यूज होंगे उतना अलग से वेरिएबल बेटा यूज करना होगा, इस फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद आपको सॉल्व करना होगा, ठीक है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन। जैसे बेटा ये, ये सब क्वेश्चंस थोड़े से कॉम्प्लेक्स टाइप से है, कैलकुलेशन थोड़ा बनता है, कभी कभार जेई में भी बनता है और एडवांस में भी आपका बन सकता है। तो find the coefficient of x power 7 in the expansion of 1 plus 3x minus 3x cube power 10। इधर भी आपका बेटा 3 terms का कॉम्बिनेशन है, तो ऑलवेज यूज हमें क्या करना होगा, Multinomial theorem. तो यहां पे इसका आरथ टर्म अगर मैं देखूं तो क्या लिखूंगा, फैक्टोरियल 10 अपॉन में factorial P1, factorial P1, factorial P1, factorial P2 and factorial आपका P3। फर्स्ट पावर आपका बेटा क्या लेके चलेंगे, P1, 3x पावर हम लोग क्या लेके चलेंगे, P2 and minus three x cube power हम लोग क्या लेके चलेंगे आपका P3। ये बेटा इक्वेट कर लिए। अब यहां पे थोड़ा सा कैलकुलेशन आपको क्या होगा, फैक्टोरियल 10 Factorial P one, factorial P two and factorial आपका P three. One power P one वही रहेगा, थ्री पावर बेटा पी टू हमने अलग कर लिया, minus three power, minus three power P three इसको भी हमने अलग कर लिया। इन दोनों का बेटा बेस सेम है, पावर ऐड हो जाएगा, तो x पावर क्या दिखेगा आपका P two plus thrice of P three, P two plus thrice of P three, ठीक है। बेस सेम हुआ, आपने पावर ऐड कर लिया। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें क्या चाहिए, x पावर सेवन चाहिए, तो आप यहां से आप क्या देखें कि P two plus thrice P three is always equal to क्या होना चाहिए, सेवन होना चाहिए। एक बेटा और रिजल्टेंट हमारा क्या होना चाहिए, इधर आप देखो P one plus P two plus P three it always equal to आपका क्या होना चाहिए, टेन होना चाहिए। P one plus P two plus P three ten, दोनों पी वन पी टू आप जानते हो बेटा पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए तभी आपका पॉसिबल होगा। अब यहाँ पे एक हम लोग छोटा सा चार्ट बना लेंगे अपना, इधर पे कितने ऐसे कंडीशंस पॉसिबल हैं जब इनका सम हमारा क्या आएगा, सेवन आएगा। अगर मैं यहाँ पे P3 बेटा आपका जीरो लेता हूँ, P3 मैं जीरो लेता हूँ तो P2 आपका क्या होना चाहिए, सेवन। अब ये सेवन प्लस जीरो सेवन होगा, इसका मतलब P वन, पी वन आपका क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अगर मैं पी थ्री वन लेता हूं, पी थ्री वन लिया तो ये थ्री होगा, तो ये ऑटोमेटिकली आपको दिखेगा कि ये क्या होगा, फोर होगा। तो फोर प्लस वन क्या हो गया, फाइव, तो ये भी क्या होना चाहिए, फाइव होना चाहिए। अगर पी थ्री मैं टू लेता हूं तो ये क्या होगा, सिक्स होगा, इसका मतलब ये वन होगा, सिक्स प्लस वन सेवन, इसका मतलब ये अगेन क्या होगा आपका, थ्री होगा। इसके अलावा कोई भी पॉसिबल वैल्यूज नहीं है। तो बेटा हमें तीनों, तीनों पॉइंट को एक बार P1 को रखना हो, एक बार ये पहला केस, दूसरा केस, तीसरा केस, तीनों जब सॉल्व करेंगे तब हमें क्या मिलेगा, coefficient of x power seven. I think मेरे ख्याल से कैलकुलेशन आप खुद कर लोगे, कुछ है नहीं। आपको देखो यहां से हमें क्या निकालना था, x पावर सेवन का कोफिशिएंट निकालना था। हमने क्या किया, पहले इसको Multinomial theorem का एप्लीकेशन किया। यहाँ पे वन पावर, अ, कोई भी value three x power P two and minus three x cube power P three लिया, ठीक है। अब इधर आप देखो three power P two minus three power P three हमने अलग कर लिया, वन पावर पी वन आपका वन ही हो जाएगा। इन दोनों का बेस सेम है, हमने पावर को ऐड कर लिया P two plus three P three. तो जब भी ऐसा रिजल्टेंट बनेगा आप एक तरीके से कॉन्सेप्ट बनाना शुरू करो। पी थ्री आपने जीरो लिया तो ये वैल्यू बेटा आपकी सेवन मिलेगी, और इधर आप जो बचा हुआ है टेन में से माइनस करके यहाँ पे लिख दो, तो टोटल आपका तीन केस बन रहा है। ऐसे क्वेश्चन जेई में कम बेटा, एडवांस में ज्यादा आते हैं क्योंकि कैलकुलेशन थोड़ा सा इसका लेंदी होता है। आई थिंक मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई ऐसी कंडीशन नहीं है जो चीजें समझ, समझ में ना आए। अब बेटा आगे नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं।
हाँ, one of the most important चीज बेटा अब हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, जिससे सबसे ज्यादा जेई में क्वेश्चंस आते हैं। आ, बहुत ज्यादा सिंपल होता है, बट थोड़ा सा हमें बेसिक चीजों का ज्ञान थोड़ा होना जरूरी है, कहाँ पे कैसे किस तरीके से कंडीशन आपको बनाना है। बेटा हमसे sum of the binomial coefficient या व्हाटएवर जो भी कंडीशन टाइप से क्वेश्चन बनता है। देखो आप यहाँ पे जैसे आप एक एक्सपेंशन हम लोग लेके चले अगर इस चीज को समझने के लिए, बेटा बहुत ज्यादा सिंपल है, बस हमें थोड़ा सा इस फॉर्मूले पे सबसे ज्यादा मेहनत करना होता है। सारा सीरीज का भी कोई सवाल हो, चाहे Properties of Binomial coefficient का कोई भी क्वेश्चन हो, आराम से हम लोग इस चीज पे, अ, सिंप्लीफाई करते हैं। एक छोटा सा फॉर्मूला समझने के बाद वन प्लस एक्स पावर एन, इसको बेटा हम लोग एक्सपैंड किया जाए तो इसको सी नॉट लिखते हैं, प्लस इसको हम लोग सी वन लिखते हैं एक्स, प्लस आपको यहाँ पे हम लोग सी टू लिखते हैं एक्स स्क्वायर और एंड सो ऑन। यहाँ पे बेटा हम लोग सी आर लिखते हैं और x power r and dash dash आपका सी एन और ये आपका एक्स पावर एन होता है, ठीक है। अब इससे क्या-क्या बहुत ढेर सारी बातें जनरेट होती है, तो बहुत ज्यादा फॉर्मूला हमें याद करने की जरूरत नहीं है, एक दो फॉर्मूले का फॉर्मेट बना लेते हैं, बाकी उसके बाद जो भी कंडीशंस बनते जाएंगे उस पर हम लोग क्वेश्चंस बनाते जाएंगे। सबसे पहले बेटा sum of the binomial coefficient अगर मुझे निकालना है यहाँ पे, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे x बराबर वन रख दूंगा, ठीक है। अब जब x बराबर वन रखेंगे तो ये देखो यहाँ पे वन प्लस वन पावर वन का पावर n का एक्सपेंशन होगा, ये क्या होगा बेटा आपका C naught plus C one plus C two plus dash dash आपका बेटा क्या होगा, सी एन होगा। देखो इस चीज को हमेशा ध्यान में रखना है कि sum of the binomial coefficient बेटा टू पावर एन होगा। अब यहां से ये फॉर्मूला अगर देखा जाए, आप देखो इसको जरा सा आप जनरल टर्म में कन्वर्ट करके देखो। अगर मैं बात करूं r equal to zero to n, और इसका बेटा जनरल टर्म जब फर्स्ट टर्म और सेकेंड टर्म दोनों ही वन हो तो केवल आपका क्या होगा, एनसीआर होगा। फर्स्ट टर्म और सेकेंड टर्म अगर दोनों आपका वन होगा तो ऑलवेज ये चीज हमारी क्या होगी, एनसीआर होगी। तो ये आपको हमेशा नोटिस करना होगा, it must be start from zero and end with the n, मतलब ये दोनों आपका इक्वल होना चाहिए और जीरो से स्टार्ट होना चाहिए। जब भी इस कंडीशन को ये फॉलो कर रहा है तो इसका वैल्यू ऑलवेज हम लोग क्या लिखेंगे, टू पावर एन। अगर मैं ये बोलूं कि अगर आपका बेटा क्वेश्चन ऐसा दे दिया कि भाई आर बराबर वन से स्टार्ट किया और एन तक गया, यहां पे n minus one C R minus one लिखा, ठीक है ना, अब इधर आप थोड़ा सा सोचो आप क्या होना चाहिए। मैं यहाँ पे देखो, यहाँ पे कोई कोएफिशिएंट के अलावा कुछ नहीं है, इसका मतलब एक्स और वाई दोनों वन है। अब आपको ये चेक करना है कि जीरो से स्टार्ट हो रहा है कि नहीं। तो अगर मैं यहाँ पे आर बराबर वन रखूं तो it must be start from zero. अब जीरो से स्टार्ट हो गया, कहां तक जा रहा है, एन माइनस वन तक जा रहा है। तो इसको हम लोग इजीली ये लिख सकते हैं कि one plus one power n minus one, मतलब हम लोगों का यहाँ पे क्या बनाइए, two power n minus one. तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें फॉर्मूला किस कंडीशन में वैलिड करना है। सीधे सीधे बेटा क्वेश्चन नहीं देगा, कुछ ना कुछ ट्विस्ट करेगा उसमें। जेई में थोड़ा सा चीजें घुमा देता है, बहुत सिंपल क्वेश्चंस होते हैं, बट थोड़ा सा आपका बेसिक क्लियर है कि नहीं ये हमें चेक करता रहता है। अब आप देखो जरा सा, अगर मैं एक एक्सपेंशन में ये ले लेता हूं बेटा, जैसे मान लो आपके सामने क्वेश्चन ये बना कि आर बराबर जीरो टू एन, यहां पे n plus one C R plus one. देखो अगर यहां पे भी अगर नोटिस किया जाए तो बेटा यहां पे भी कोई भी टर्म नहीं है, इसका मतलब दोनों टर्म फर्स्ट और सेकंड टर्म आपका वन वन। बट यहां पे एक दिक्कत क्या है कि जब हम लोग जीरो रख रहे हैं यहां पे, तो ये कहां से स्टार्ट हो रहा है, आपका n plus one C one से स्टार्ट हो रहा है, और ये कहां तक जा रहा है, n plus one C, n plus one C n plus one तक जा रहा है। तो हमारा कौन सा टर्म आपका मिसिंग है, वो आपका बेटा n plus one C naught missing है। तो ऐसे कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं कि n plus one C naught को ऐड कर ले और minus n plus one C naught कर दे। अब हमें कोई दिक्कत नहीं है, फर्स्ट टर्म और सेकेंड टर्म आपका वन है, तो यहां पे इसकी वैल्यू बेटा क्या मिल जाएगी, two power n plus one minus one. तो ये सब सारी चीजें हैं बेसिक इसकी समझने का। बाकी फर्दर जब क्वेश्चंस इस पे बनाते हैं तब हम लोग देखेंगे क्या-क्या बातें बेटा होनी चाहिए। मेरे ख्याल से ये चीजें एकदम क्लियर हो गई होगी। आगे चल के और थोड़ा सा हम लोग इस पे सीरीज का क्वेश्चन बनेगा तो देखेंगे, लेकिन प्रॉपर्टी बेटा मैं यही यूज करूंगा। बस छोटा सा कॉन्सेप्ट है कि दोनों आपको सिमिलर बनाना है और उसके बाद पावर ले लेना है। ओके ठीक, यहां पे बेटा एक formula C naught plus C one plus C two C N equal to two power N, और n plus one C naught, n plus one C one, n plus C, n plus one, तो टू पावर एन प्लस वन। अब मैं थोड़ा सा उस चीज को, अगर मैं यहां पे देखो बेटा, अगर मैं यहां पे बात करूं कि वन प्लस एक्स पावर एन का एक्सपेंशन जस्ट अभी हम लोगों ने पढ़ा था, तो यहां पे अगर देखूं मैं तो C naught plus C one x plus C two x square plus dash dash आपका c n x power n. अगर मैं यहां पे x बराबर माइनस वन रख दूं, अगर मैं x बराबर माइनस वन रख दूं तो वन माइनस वन आपका क्या होगा, जीरो। यहां पे c naught minus c one plus c two, sign alternate बेटा आपका चेंज होगा, minus c three plus dash dash plus minus one power n into आपका क्या हो गया, सी एन। तो देखो एक सिंपल फंडामेंटल याद रखने का कि कभी भी अगर बाइनोमियल कोफिशिएंट का क्वेश्चन है और साइन आपका अल्टरनेट चेंज हो रहा है, अल्टरनेट चेंज हो रहा है c naught minus c one plus c two, और जो भी कोफिशिएंट है उसका एक्सपोनेंट आपका सिंगल होना चाहिए। जब भी अल्टरनेट बेटा ये चेंज होगा इसका सम ऑलवेज हमारा क्या होता है, जीरो के बराबर होता है। अब इसको जरा सा हम लोग जनरलाइज करें तो आप देखो यहां से क्या देखोगे कि यहां पे r बराबर zero to n N C R आपका बेटा यहां पे माइनस वन पावर आर हो जाएगा, क्योंकि यहां पे सेकेंड टर्म क्या है, माइनस वन है। तो यहां पे भी आप यही चीज देखोगे कि हमेशा आर जीरो से स्टार्ट होना चाहिए और एन पे खत्म होना चाहिए। दोनों वैल्यू अगर आपकी इक्वल होती है, दोनों वैल्यू इक्वल होती है और साइन अल्टरनेट चेंज हो रहा है, तो इसकी वैल्यू ऑलवेज हमारी क्या बनेगी, जीरो के इक्वल। अगर मैं बात करूंगा, आप देखो अगर मैं बोलूं कि आर बराबर वन से स्टार्ट किया और एन तक गया, minus n minus one c r minus one किया और यहां पे minus one power r minus one दिया, तो यहां पे क्लियर कट देखो फर्स्ट टर्म वन है, सेकेंड टर्म आपका क्या है, माइनस वन है, तो अगेन इसका भी रिजल्ट क्या आएगा, जीरो। तो हमें फॉर्मूला पकड़ के चलना, हमें फॉर्मूला आपका पकड़ के चलना है कि कैसे क्या कॉन्सेप्ट बन रहा है। देखो सब अभी जस्ट पीछे पड़े तो दोनों बराबर होगा तो टू पावर एन और साइन अल्टरनेट चेंज हो रहा है तो वैल्यू हमारी क्या आएगी, जीरो के इक्वल। ओके ठीक। यहां पे बेटा अगर मैं x बराबर वन रखता हूं, x बराबर वन, तो ये क्या रिजल्ट, ये क्या रिजल्ट देगा, two power n equal to c naught plus c one plus c three and c naught plus c one plus c two plus c three and so not आपका सी एन।
अगर मैं x बराबर माइनस वन रखूं तो बेटा ये क्या रिजल्ट देगा, c naught minus c one plus c two minus c three and so on. अगर आप थोड़ा सा ध्यान दो पुराने वाले, जैसे मैं, जैसा कि मैंने पिछले क्लास में बताया था कि दोनों को ऐड करने पे क्या बनेगा, एक्चुअल में ये वन प्लस वन का एक्सपेंशन है, ये वन माइनस वन का एक्सपेंशन है। अगर मैं इसको ऐड कर रहा हूं टू पावर एन, तो केवल बेटा आप देखो केवल sum of odd position terms मिलेगा, मतलब c naught plus c two plus आपका सी फोर एंड सो ऑन। अगर मैं इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करूं, two power n equal to twice c naught, sorry दोनों को अगर मैं सब्ट्रैक्ट करूं तो यहां से देखो आप सी वन प्लस आपका सी थ्री प्लस आपका सी फाइव। तो यहां पे अगर आप देखो कभी भी आपका क्वेश्चन ये जनरेट हो रहा है कि आप देखो यहाँ पे दो दो का गैप हो रहा है, जैसे आगे चल के हम लोग सीरीज में देखेंगे बेटा तो केवल आपको कुछ वेरिएबल्स पुट अप करना होता है। जैसे कोफिशिएंट में आपका दो दो का गैप हो गया तो स्क्वायर रूट ऑफ यूनिटी आपको रखना होता है, स्क्वायर रूट ऑफ यूनिटी। अब वन का square root, square root of unity क्या होगा बेटा, एक्स बराबर प्लस माइनस वन आपको पुट अप करना होगा, ऐड करके सब्ट्रैक्ट करके सॉल्व करना होगा। आगे चल के देखेंगे हम लोग तीन तीन का गैप होगा तो वहां पे क्या रखना होगा, क्यूब रूट ऑफ यूनिटी आपको रखना होगा। फिर आगे चार चार का गैप होगा तो फोर्थ रूट ऑफ यूनिटी आपको पुट अप करना होगा एक्स की जगह, उसके बाद ऐड करना होगा, देन रिजल्टेंट। तो जितने नंबर ऑफ terms का गैप होता है उतना रूट्स ऑफ यूनिटी का आपको इस्तेमाल करना है। जैसे क्यूब रूट का गैप तीन नंबर, तीन तीन का गैप हुआ तो आपको क्या रखना होगा, cube root of unity, like this one omega omega square. Fourth root of unity आपको निकालना होगा तो one minus one plus one, one minus one plus i minus i. फिर अगेन आपको फाइव नंबर का गैप होगा तो fifth root of unity, then six root of unity. बेटा अभी तक जो भी क्वेश्चन आपका बना है ज्यादातर four roots, four roots of unity का हम लोगों ने इस्तेमाल किया है या थर्ड रूट्स ऑफ यूनिटी का इस्तेमाल किया है। तो मेरे ख्याल से ये वाली बात आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी कि sum of odd position terms क्या होगा, sum of even position terms क्या होगा, ऑलवेज आपका टू पावर एन माइनस वन आएगा। ओके, अब बेटा आ, इसको मैं इरेज कर रहा हूं। इस पे कुछ जनरल कॉन्सेप्ट है बेटा जो एग्जाम में आपके डायरेक्ट आ जाते हैं, उसको हम लोग देखते हैं। जैसे आप देखो यहां पे क्या है, n plus one C naught, n plus one C two, n plus one C four, दो दो का गैप है, केवल ऑड पोजीशन terms है, तो क्या होगा two power n plus one minus one, direct आपका आंसर मिल जाएगा।
N minus one C one plus n minus one C three plus n minus one C five is dash dash. तो बेटा यहाँ पे क्या होना चाहिए, n माइनस वन होना चाहिए। यहाँ पे n माइनस वन, इधर हम लोग का क्या यूज करना होगा, n minus one C one, n minus one C three, ये भी sum of odd position terms है। यहाँ पे क्या n के जगह यूज हुआ n माइनस वन, तो two power n minus one minus one, two power n minus two. इधर बेटा अगर हम लोग देखें तो twenty C naught plus twenty C two, ये sum of even position terms है, जीरो दो चार तो टू पावर ट्वेंटी माइनस वन, ये sum of odd position terms है तो टू पावर फिफ्टीन माइनस वन। तो ये सब, अ, जैसे डायरेक्ट कॉन्सेप्ट आते हैं, कई बार तो डायरेक्ट हमारे छोटे मोटे एग्जाम में आ जाते हैं, जिसको इजीली आप क्या करते हो यहाँ से सिंप्लीफाई करके आप रिजल्ट दे देते हो। ठीक, जैसे बेटा ऐसे ही एक क्वेश्चन का मैं एक छोटा सा एग्जांपल बता रहा हूं आपको जो जेई में आपका पूछा था। क्या था आप देखो, twenty one C one minus ten C one plus twenty one C two minus ten C two plus, अगर आगे बढ़ते जाए plus dash dash twenty one C ten minus of ten C ten. ये बेटा आपका क्वेश्चन था जेई का। अब बहुत ज्यादा सिंपल सवाल था, थोड़ा सा बस कुछ चीजें हैं जो इसमें हमें आपको थोड़ा सा फॉर्मुलेट करना पड़ेगा, चीजें बहुत आसान होगी। तो पहले जो प्राइम चीज हमें दिख रहा है कि प्लस वाले टर्म को एक तरफ कर लिया जाए, माइनस वाले टर्म को एक तरफ कर लिया जाए। ठीक है, आप देखो यहां से twenty one C one plus twenty one C two plus dash dash आपका ट्वेंटी वन सी टेन। ठीक है, ये हो गया बेटा आपका। यहां पे अगर आप देखो तो minus ten C one plus ten C two plus ten C three and dash dash आपका बेटा टेन सी टेन। तो यहां पे थोड़ी सी दिक्कत कम है यहां पे, क्योंकि आप देखो टेन सी वन से स्टार्ट हुआ है और टेन सी टेन तक गया, केवल एक टर्म मिसिंग है। अगर मैं यहां पे, अगर मैं यहां पे, अगर मैं यहां पे एक टर्म बेटा ऐड कर दूं, बस छोटा सा टेन सी नॉट ऐड कर दूं और टेन सी नॉट मैं यहां पे सबट्रैक्ट कर दूं, टेन सी नॉट की वैल्यू वन होती है, तो बेटा ये चीज तो हमें दिख जा रहा है कि minus two power ten minus one हो जाएगा। अब थोड़ा सा इसमें जैसे आप बेटा देखो यहां ट्वेंटी वन से स्टार्ट हुआ है तो आपका ट्वेंटी वन पे फिनिश होगा, तब आप फॉर्मूला यूज कर लोगे। और यहाँ पे terms कॉन्जिक्यूटिव है तो जस्ट हाफ terms दे रखा है हमें। तो अगर मैं यहाँ पे ऐसा करूं, ये आपका जो एक्सपेंशन चलेगा वो क्या चलेगा, वन प्लस एक्स पावर आपका ट्वेंटी वन चलेगा। टोटल नंबर ऑफ terms बेटा हमें क्या चाहिए, ट्वेंटी टू चाहिए। तो मैं भी इसमें एक काम कर दे रहा हूं, इसमें आपका Twenty one C naught add किया plus twenty one C two and dash dash आपका ट्वेंटी वन सी टेन, अब माइनस आपका वन कर दिया। अब बेटा ये माइनस आपका टू पावर टेन माइनस वन आपका हो गया। अब ये चीज है, इसको बेटा अगर मैं बस दो से क्या करूं, केवल इतने पार्ट को, केवल इतने पार्ट को अगर मैं दो से मल्टीप्लाई कर दूं और दो से डिवाइड कर दूं, तो two into twenty one C naught plus twenty one C two plus dash dash आपका ट्वेंटी वन सी टेन, ठीक। इधर बेटा आपका क्या बचेगा, तो यहां पे ट्वाइस, ये भी आपका बेटा क्या होगा ट्वाइस, और यहां पे अगर मैं वन बाई टू और ये माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। इधर अगर इसको मैं थोड़ा सा देखो बेटा, यहां पे अगर मैं इसको देखूं, देखा जाए तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, twenty one C naught plus twenty one C twenty one लिख सकते हैं। इधर मैं अगर इसको देखूं दो पार्ट में अगर बेटा मैं बांटता हूं तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, twenty one C one, twenty one C one, twenty one C one plus twenty one C twenty. इधर अगर हम लोग देखें बेटा आपका डैश डैश चले तो इस वाले चीज को भी हम लोग दो पार्ट में बांट सकते हैं, ट्वेंटी वन सी टेन और ट्वेंटी वन सी अलेवन। तो अब यहां से अगर देखा जाए बेटा जीरो जीरो से स्टार्ट हुआ, अभी कहां तक दो दो टर्म है, टोटल नंबर ऑफ terms हमारा क्या हो गया ट्वेंटी टू हो गया। तो अगर आप जीरो से स्टार्ट किए ट्वेंटी वन तक चले गए तो इसका फॉर्मूला आपका क्या दिख रहा है कि one by two, two power twenty one, अब माइनस आपका क्या हो गया टू, अब minus two power ten minus one. तो इधर से अगर देखा जाए टू टू बेटा ये कैंसिल आउट होगा, मतलब फाइनली इसको अगर सिंप्लीफाई किया जाए तो two power twenty minus two power ten, ये आपका फाइनल सोल्यूशन होगा। ये बेटा जेई का पूछा हुआ क्वेश्चन है जो इसका एप्लीकेशन है। देखो कभी भी अगर क्वेश्चन में जो फॉर्मूला मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूं वो फॉर्मूला बेटा क्या होता है, एनसीआर इक्वल टू ऑलवेज क्या होता है N C N minus R. ये फॉर्मूला मैं यहां पे यूज करके बेटा हमने सोल्यूशन निकाला है।
तो मेरे ख्याल से ये चीज देखो, जब भी आधा टर्म आपका गिवन होता है तो आपको करना क्या होता है, दो से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेना होता है। अब दो से मल्टीप्लाई डिवाइड करने पे पहले हमने क्या किया बेटा, zero twenty one C naught नहीं था, इसमें ऐड कर दिया और इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब ये अलेवन terms हो गया। अब इसको दो से मल्टीप्लाई डिवाइड किया हमने, तो जब दो से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो इस दो terms को मैंने दो पार्ट में स्प्लिट किया, तो दो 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 मतलब टोटल हमारे पास बेटा ट्वेंटी टू terms हो गए। अब हमें यहां से भी पता है कि टोटल जो terms कितने होने चाहिए थे हमारे, ट्वेंटी टू होने चाहिए थे। तो इस तरीके से फाइनल बेटा हम लोग सोल्यूशन पे आ गए। ओके, ये बढ़िया क्वेश्चन है बेटा, आप ध्यान देना कोएफिशिएंट की प्रॉपर्टी पे। अब हम लोग बेटा कुछ नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, जैसे फाइंड सम बोला बेटा, बोला है टेन से स्टार्ट हुआ, ten C one, ten C three, ten C five, ten C seven, ten C nine, तो क्या आ जाएगा, टू पावर नाइन आ जाएगा। Sum of odd position terms दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब जैसे बेटा ये क्वेश्चन है, इसको आपको सिंप्लीफाई करके आपको सोल्यूशन देना है। अब देखो यहाँ पे क्या है, वन बाई फैक्टोरियल वन है, n minus one, one by factorial three, n minus three. तो इस क्वेश्चन में बेटा देखो अगर क्या मिसिंग है, आपको दिख रहा है कि फैक्टोरियल एन नहीं है, तो हम लोग क्या करते हैं, आपका फैक्टोरियल पहले यहाँ पे पूरे क्वेश्चन में फैक्टोरियल एन से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेते हैं। Factorial one n minus one factorial one by यहां पे क्या कर लिया मैंने, factorial n plus factorial n upon में factorial three into n minus three factorial plus factorial n upon में factorial five into n minus five आपका फैक्टोरियल एंड सो ऑन। तो अब देखो बेटा एक फॉर्मूला टाइप से जनरेट होगा ये। अगर मैं बात करूं फैक्टोरियल एन की, तो ये आप देखो तो एन सी वन लिख सकते हैं, ये अगर आप देखो तो बेटा आप क्या लिख सकते हो, एन सी थ्री, इसको अगर आप देखो तो एन सी फाइव लिख सकते हैं एंड सो ऑन। अगर आप थोड़ा सा ध्यान दो तो टोटल आपका क्या दिख रहा है, sum of odd position terms दिख रहा है। अब sum of odd position terms का सम बेटा आपको पता है, तो इसको हम लोग क्या लिख लेंगे, two power n minus one upon में फैक्टोरियल एन। ये इसका सोल्यूशन होगा। बहुत सिंपल है, इजीली समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा देखते हैं। जैसे ये एक छोटा सा क्वेश्चन है, के बराबर जीरो से टेन, ट्वेंटी सी के बेटा आपको निकालना है, इनका सम निकालना है। तो आप देखो जीरो से स्टार्ट किया है, अगर यहाँ पे मैं देखूं बेटा आपका तो क्या होगा, twenty C naught plus twenty C one plus dash dash आपका बेटा क्या होगा, ट्वेंटी सी टेन होगा। देखो एक बात अगर मुझे थोड़ा सा अगर यहाँ पे ध्यान देना चाहिए तो ये किसका एक्सपेंशन की बेटा पॉसिबिलिटी है, तो ये क्या है, वन प्लस एक्स पावर आपका ट्वेंटी है। तो यहाँ पे जो terms होने चाहिए, जो नंबर ऑफ terms होने चाहिए वो कितना होना चाहिए बेटा, ट्वेंटी वन होने चाहिए। अच्छा यहाँ पे एक आप चीज काउंट करो कि ये जीरो से स्टार्ट हुआ कहाँ तक गया, टेन तक गया है। तो टोटल terms हमारे पास ग्यारह है, आधा terms दे रखा है, आधा और चाहिए आपको। तो बेसिक फंडामेंटल आपको वही लगाना है कि आपको पहले दो से मल्टीप्लाई और दो से डिवाइड कर लेना है। तो two into twenty C naught plus two into twenty C one plus dash dash two into twenty C naught twenty C ten. अब यहां पे अगर आप देखो, अब इसी को थोड़ा सा आपको ओपन करना है। देखो यहां पे इसको हम लोग दो पार्ट में हमेशा लिख देते हैं। कैसे, ट्वेंटी सी नॉट अब प्लस आपका ट्वेंटी सी ट्वेंटी। अब दोनों टर्म आप देखो पैरेलल में चलेगा। कौन सा फॉर्मूले से, N C R equal to N C N minus R से, ठीक है। इसको अगर देखा जाए तो हम लोग बेटा क्या लिखेंगे, twenty C one plus twenty C आपका नाइनटीन लिख लेंगे। तो देखो बहुत ज्यादा सिंपल लग रहा है। अब यहां पे थोड़ा सा दिक्कत क्या आ रही है आपको, ट्वेंटी सी टेन अब प्लस आपका ट्वेंटी सी टेन। देखो एक ही टर्म दो बार रिपीट हो रहा है, जबकि हमारा कोई भी terms आपका रिपीट नहीं होना चाहिए। तो यहां से आपको क्लियर कट ये दिख रहा है कि हमारा ये ट्वेंटी सी नॉट नहीं होना चाहिए, एक टर्म हमारा एक्स्ट्रा आ रहा है। अब एक टर्म एक्स्ट्रा आ रहा है तो इसको अलग से हमें क्या करना पड़ेगा, यूज करना पड़ेगा। तो यहां से अगर देखेंगे हम लोग तो बेटा यहां से जो कॉन्सेप्ट बना, देखो आप twenty C twenty C naught से कहां तक चले गए, ट्वेंटी सी ट्वेंटी तक चले गए। अब हमारे पास एक्स्ट्रा टर्म क्या है, तो twenty C ten extra term है, तो इसको हमने बाहर निकाल लिया, इसको हमने बाहर निकाल दिया। तो बेटा इधर अगर अब देखा जाए, अब इसका फॉर्मूला क्या होगा, टू पावर ट्वेंटी होगा, अब प्लस ट्वेंटी सी टेन होगा। तो यहां पे two power nineteen, two power nineteen plus one by two आपका ट्वेंटी सी टेन हो जाएगा। ये इसका सोल्यूशन हो गया। यहां पे बेटा क्या होना चाहिए, प्लस होना चाहिए।
आई थिंक बस जस्ट बेटा यही सब थोड़ा बहुत कभी प्लस करना होगा कभी माइनस करना होगा, आपको हमेशा आधा टर्म दे देगा। अब यहीं पे देखो साइन अल्टरनेट चेंज होता आपका, यही क्वेश्चन में अगर आपका साइन अल्टरनेट चेंज होता तो इनका सम जीरो हो जाता, केवल क्या बच जाता ट्वेंटी सी टेन बच जाता। तो बहुत सिंपल है, बट ये है ना कि थोड़ा सा जो बेसिक चीज है ना वो हमारी क्लियर हो कि कितने terms यूज में आ रहे हैं हमारे, कितने terms एक्स्ट्रा आ रहे हैं, तो वो देख के हम लोग पता कर लेंगे कि terms एक्स्ट्रा आएगा कि नहीं। अब जैसे सपोज करो यहां पे मैं एक क्वेश्चन ये लिख दिया कि आर बराबर जीरो से आपका फिफ्टीन है, सपोज करो यहां पे बेटा क्या लिख दिया मैं फिफ्टीन सी आर लिख दिया, तो देखो इसको कोई कैलकुलेशन भी नहीं करना है, आंसर दे लेंगे हम लोग। ये जैसे कैसे है कि भाई वन प्लस एक्स पावर फिफ्टीन है, शिट, हाँ आई थिंक मेरे ख्याल से पिछला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। एक क्वेश्चन मैं बेटा जो बता रहा था आपको, अगर सपोज करो आर इक्वल टू जीरो से अगर मैं सेवन ले लूं, यहां पे फिफ्टीन सी आर ले लूं, यही बात हम लोग डिस्कस कर रहे थे, ठीक है। आर बराबर जीरो से सेवन फिफ्टीन सी आर, कोई भी कैलकुलेशन नहीं करना है, आपको डायरेक्ट आंसर देना है। कैसे देना है आप देखो, जैसे मान लो वन प्लस एक्स पावर फिफ्टीन का एक्सपेंशन मैं लेके चल रहा हूं, टोटल terms बेटा आपके टोटल जो terms होंगे वो कितने आ रहे हैं, सिक्सटीन आ रहे हैं, ठीक है। यहां पे जीरो से सेवन दे रखा है, तो जीरो से सेवन में कितने terms होंगे, एट terms होंगे। अब इसी को हम लोग दो से अगर मल्टीप्लाई डिवाइड कर ले तो बेटा टोटल हमारे पास सिक्सटीन terms आ जाएंगे। तो हम लोग इसको आराम से one by two into two power fifteen answer लिख सकते हैं, मीन्स टू पावर फोर्टीन हो जाएगा, ये आंसर हुआ। अगर इसी में साइन अल्टरनेट चेंज होता तो आंसर क्या हो जाता, जीरो हो जाता। तो बहुत सारी चीजें हैं जो हम लोग केवल अगर छोटी छोटी चीजों को अगर ध्यान दें तो बेटा बहुत इजीली हम लोग बहुत इजीली हम लोग सिंप्लीफाई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। हाँ, एक बेटा एज ए कॉन्सेप्ट है कि कभी भी किसी भी बाइनोमियल एक्सपेंशन में अगर मुझे क्या निकालना है, किसी भी बाइनोमियल एक्सपेंशन में sum of the binomial coefficient निकालना है, तो ऑलवेज हमें क्या करना होगा, put all the variables is equal to one. और एक चीज नोटिस करना होगा कि variable always in the form of x power n, मतलब पॉलिनोमियल का फॉर्म होना चाहिए। तो ऑलवेज हम लोग क्या करेंगे, एक्स आ, सारे वेरिएबल्स को वन के बराबर आपका रख लेंगे, ठीक है। अब बेटा इस पे एक आध दो ठो छोटा मोटा सवाल, जैसे बेटा find the sum of all the coefficient in the expansion of something. तो आपने क्या किया, x बराबर बेटा वन रख लिया, तो वन प्लस वन अब minus three power three one nine, ये वैल्यू बेटा क्या आ रही है, माइनस वन आ रही है, माइनस वन पावर ऑड हुआ, तो इसका सोल्यूशन क्या बनेगा, माइनस वन बनेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा बेटा ये छोटा थोड़ा सा आ, मतलब थोड़ा सा चेंज है क्वेश्चन में, क्या है, if the sum of the coefficient in the expansion of this vanishes, मतलब वैनिशेस का मतलब क्या होगा कि इसका कोएफिशिएंट का सम क्या होगा, जीरो हो जाएगा बेटा आपका। तो जीरो हो गया तो पहले कोएफिशिएंट ऑफ सम निकाला जाए, तो x बराबर क्या रखना है, x बराबर क्या रखना है आपको, x बराबर वन रखना है, तो x बराबर वन रखे हम लोग, तो alpha square minus two alpha plus one का हो power fifteen must be equal to आपका बेटा क्या होगा, जीरो होगा। तो इधर आप देखो बेटा, तो ये क्या बनेगा, अल्फा माइनस वन का square, alpha minus one power thirty is equal to zero, means alpha should be equal to one. तो बेटा आज के लिए इतना ही, बाकी हम लोग नेक्स्ट मीट में बाइनोमियल सीरीज के बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन देखेंगे। और थोड़ा सा बेसिक चीज बेटा सम ऑफ द कोएफिशिएंट वगैरह के बारे में आपको ध्यान से पढ़ना है, फॉर्मूले में terms कितने आ रहे हैं उसको यूज करना है। Okay, thank you.
On STUON, study is always on. Concepts के बेहतर रियलाइजेशन के लिए STUON पर बने रहिए।